दोस्तों, अगर आपने PayRupik एप्लीकेशन से पर्सनल लोन अप्लाई किया है और आपको लोन रिसीव हो चुका है, अब आप लोन अकाउंट को बंद करना चाहते हैं, रीपेमेंट कैसे करते हैं, आज के इस video में हम आपको इसका पूरा प्रोसेस बताएंगे। देखिए, आजकल प्ले स्टोर के ऊपर काफ़ी सारी फेक एप्लीकेशन अवेलेबल हैं जो आपको पर्सनल लोन तो प्रोवाइड कर देती हैं, आपकी इमरजेंसी में ज़रूरत को तो पूरा कर देती हैं। अगर आप रीपे करने में थोड़ी डिले कर देते हैं या फिर आपकी रीपेमेंट लेट हो जाती है तो उस समय वो काफ़ी सारी एप्लीकेशंस आपको डराती धमकाती हैं और आपके फ़ोटो तक वायरल कर देती हैं। तो आपको एक बात का हमेशा ध्यान रखना है, जब भी लोन अप्लाई करना है तो ऐसे स्मार्टफोन से अप्लाई करिए जहां पर आपका डाटा अवेलेबल ना हो। तो बड़े ध्यानपूर्वक आपको आजकल लोन अप्लाई करना चाहिए। काफ़ी सारे फ्रॉड आजकल हो रहे हैं, काफ़ी सारे लोग जो है आत्महत्या भी कर रहे हैं, तो ऐसा कभी किसी के साथ ना हो, तो आपको हमेशा सतर्क रहना चाहिए। चलिए अब टॉपिक के ऊपर वापस आते हैं। PayRupik एप्लीकेशन से अगर आपने लोन अप्लाई कर लिया है, आपको मिल चुका है, अब आप उसे रीपे करना चाहते हैं और लोन अकाउंट को बंद करना चाहते हैं, तो इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा, PayRupik एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। अब देखिए यहाँ पर आपके सामने इंटरफेस कुछ इस प्रकार से नज़र आएगा। अगर आपने लोन अप्लाई किया होगा तो आपका रीपेमेंट डेट भी आपके सामने नज़र आएगा। हमने हमने 2000 का लोन अप्लाई किया था, 1800 कुछ रुपये हमारे बैंक खाते में आ गए थे। अगर आप लोन अप्लाई करने का पूरा प्रोसेस देखना चाहते हैं तो आप आई बटन में हमारा video देख सकते हैं, वहाँ पर हमने स्टेप बाय स्टेप गाइड किया है, पूरा प्रोसेस लाइव दिखाया है कैसे आपके बैंक खाते में पैसे आते हैं, तो आप वहाँ पर जाकर देख सकते हैं। देखिए, रीपेमेंट करने के बाद क्या आपका लोन अकाउंट इमीडिएटली बंद हो जाता है? चलिए अब हम आपको इसका लाइव प्रोसेस दिखाते हैं, जिससे आपको आने वाले समय में फ़ायदा होने वाला है। क्योंकि अगर आप लोन लेते हैं, लोन लेने वाले हैं, तब भी ये video आपके बहुत काम आएगा, क्योंकि आपको पता होगा कि लोन इसका कितना एक्स्ट्रा आपको कॉस्ट करने वाला है। तो यहाँ पर दोस्तों रीपेमेंट का टाइम है दो नौ दो हज़ार तेईस। अगर आप इससे पहले पे कर देते हैं तब तक कोई दिक्कत परेशानी नहीं आएगी। अगर आप दो तारीख के बाद पे करेंगे तो उस समय जो है आपको काफ़ी सारे हैवी चार्जेस लग सकते हैं। तो ये कंपनी वाले क्या करते हैं, ये नहीं चाहते हैं कि आप सही समय पर लोन पे करें, उसके बाद जो है थ्रेट वाली कॉल जो है आपको आनी शुरू हो जाती है। तो आपके साथ ऐसा ना हो तो आपको हमेशा याद रखना है, अगर आपको ज़रूरत नहीं है, बेकार में आपको लोन अप्लाई बिल्कुल भी नहीं करना है। अगर आप ऐसा करेंगे तो आप परेशानी में ज़रूर फंस जाएंगे, उसके बाद आपका परेशानी का कारण भी आप खुद ही होंगे। तो आपको हमेशा याद रखना है कि टाइम सर ही लोन आपको पे करना है। आप दोस्तों रीपेमेंट वाला ऑप्शन आपको चूज़ करना है। यहाँ पर देखिए, अब रीपेमेंट करने के लिए आपके सामने ये ऑप्शन आपके नज़र आ जाएगी। अब आप डिटेल भी देख सकते हैं, डिटेल पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं फर्स्ट ईएमआई जो है हमारी दो नौ दो हज़ार तेईस को होगी और इसमें इंटरेस्ट जो है ट्वेंटी थ्री रुपीज़ है और ओवर ड्यू हमारा जीरो है। अगर आप एक दो दिन बाद पे करेंगे तो यहाँ पर ओवर ड्यू का भी आपको चार्ज लगेगा, लेट पेमेंट भी पेनल्टी भी यहाँ पर आपको डिस्प्ले हो जाएगी। हम टाइमली पे कर रहे हैं तो हमें जो है कुछ भी यहाँ पर एक्स्ट्रा चार्ज नहीं लगाया गया है। अब क्विक पेमेंट वाले ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर पेमेंट करने के लिए आपके सामने ऑप्शन नज़र आ जाएगा। अगर आप फ़ोनपे, गूगल पे का इस्तेमाल करते हैं तो आप यूपीआई वाली ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं। अगर आप नेट बैंकिंग के माध्यम से पेमेंट करना चाहते हैं तो ये भी आपके लिए सही रहेगा। जो भी आपको वे अच्छा लगे, जिसमें आप कंफर्टेबल हो, वो आप चूज़ कर सकते हैं।
अब हम यूपीआई वाला ऑप्शन चूज़ करेंगे। अब दोस्तों आपको क्या करना है, आ, आपको क्या करना है, अगर आप क्यूआर कोड के थ्रू करना चाहते हैं तो क्यूआर कोड वाली ऑप्शन आप चूज़ करेंगे। अगर आपको यूपीआई आईडी ऐप के थ्रू करना है तो आप पहले वाली option pay with UPI ID वाला ऑप्शन सबसे ज़्यादा सेफ रहता है, तो ये वाला चूज़ मैं कर लेता हूँ। और उसके बाद यूपीआई आईडी डाल के हम वेरीफाई करेंगे और वही लिंक जो है आपके मतलब यूपीआई अकाउंट में भेजा जाएगा। मतलब आप फ़ोनपे गूगल पे में अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो वहाँ पर आपको एक नोटिफिकेशन मिलेगा, बस आपको उस पर क्लिक करके इस अमाउंट को पे कर देना है। तो मैं यहाँ पर अपना फ़ोनपे वाला लॉगिन करके कंप्लीट करके ये पेमेंट यहाँ पर डन कर देता हूँ। अब आप देख सकते हैं रीपेमेंट सक्सेस, हमारी जो रीपेमेंट हमने जो प्रोसेस किया वो कंप्लीट हो चुका है। अब आप यहाँ पर थोड़ा इंतज़ार करेंगे, जैसे ही यहाँ पर अपडेट होता है मैं आपको दिखा देता हूँ। दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा जो है यहाँ पर एसएमएस भी हमें रिसीव हो गया है कि हमने दो हज़ार तेईस रुपये का भुगतान कर दिया है। जहाँ पर भी हमने पेमेंट किया है वहाँ पर पेमेंट पहुँच गया है। अब आपको एप्लीकेशन ओपन करनी है और यहाँ पर थोड़ी देर वेट करना है। जैसे ही आप रिफ़्रेश करेंगे तो यहाँ पर आपका स्टेटस जो है अपडेट हो जाएगा। दोस्तों आप देख सकते हैं पेमेंट हमने कंप्लीट कर दिया था पर यहाँ पर अभी तक अपडेट नहीं हुआ है, मतलब अभी भी हमारा लोन यहाँ पर अनपेड ही दिखा रहा है। अब आपको क्या करना है, अगर आपके साथ ऐसा हो तो आपको पैनिक नहीं होना है, घबराना नहीं है। देखिए अब यहाँ पर अकाउंट वाले सेक्शन में चलेंगे और यहाँ पर एक ऑनलाइन सर्विसेज का आपको ऑप्शन नज़र आएगा, बस इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर देखिए आपको कस्टमर केयर का नंबर भी मिलेगा। अब मैं यहाँ पर देखिए दोस्तों कस्टमर केयर को कॉल करूँगा और उनसे पूरा डिटेल में डिस्कस करूँगा कि हमने पेमेंट कर दिया है, यहाँ पर अपडेट नहीं हुआ है तो कितना टाइम लगता है, ये मैं आपको अभी कॉल करके बताता हूँ। तो दोस्तों इनका जो टोल फ्री नंबर था वो नहीं लगा। अब मैं यहाँ पर चैट सपोर्ट से बात करता हूँ, देखता हूँ हमारा क्या हल होता है। दोस्तों अब आप देख सकते हैं हमें जो है एसएमएस मिल चुका है, congratulation on your successful payment, thank you for your trust. तो दोस्तों ये एप्लीकेशन जो है दो तीन मिनट का समय लेती है। अभी जो कस्टमर केयर से मेरी बात नहीं हुई पर हमारा जो है काम बन चुका है। तो हम जो है अब दोबारा लोन वाले सेक्शन में चलेंगे तो देखिए loan amount change click for update. अब यहाँ पर हम अपडेट करेंगे। अब थोड़ा देर आपको इंतज़ार करना होगा, जैसे ये इन्फॉर्मेशन अपडेट होती है मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए दोस्तों क्या करना है, कई बार ऐसा होता है यूपीआई पेमेंट को ट्रांसफ़र होने में थोड़ा समय लग जाता है, यहाँ पर ऑनलाइन अपडेट में थोड़ा सा टाइम लग सकता है। ये एप्लीकेशन जो है अभी इतने अच्छे तरीके से वर्क नहीं करती है, पर आपको एमरजेंसी के टाइम पे लोन प्रोवाइड कर देती हैं। पर रीपेमेंट में अगर आपका प्रोसेस थोड़ा धीमा रहे तो आपको पैनिक नहीं होना है। देखिए दोस्तों यहाँ पर एक प्लस पॉइंट आप देखिए, अब जो है यहाँ पर कंग्रेचुलेशन का मैसेज नज़र आया है। हमने जो 1800 का लोन जो लिया था 2000 का, वो हमारा पे हो गया है। अब हमारी लिमिट को एक्सटेंड करके 4000 कर दिया है। कंफर्म करना चाहते हैं तो कंफर्म कर सकते हैं। अगर आप इसे छोड़ना चाहते हैं तो नो कीप अठारह सौ पे ही क्लिक कर दें, कर सकते हैं आप। तो यहाँ पर हम कन्फर्म कर देते हैं। तो आप देखिए अब हम चार हज़ार रुपये का लोन जो है अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए चार हज़ार रुपये हमारा अनेबल हो गया। जो लोग बोलते हैं ना कि ये लेवल अप वाला लोन कैसा होता है, तो ये होता है लेवल अप वाला लोन। हमने एक दो हज़ार का लोन अप्लाई किया, वो हमने सक्सेसफुली रीपे कर दिया। तो यहाँ पर चार हज़ार वाला लोन ऑफ़र हमारे लिए यहाँ पर अनलॉक हो गया। ये भी फोर्टीन डेज़ के लिए मिल रहा है। अगर आपको थोड़े समय के लिए पैसों की ज़रूरत पड़े तो आप इस एप्लीकेशन को ज़रूर कंसिडर कर सकते हैं। अब हम दोस्तों क्या करेंगे, पहले हम बैक चलेंगे। सबसे पहले हम जो है अपनी लोन की हिस्ट्री देखेंगे कि हमारा लोन क्लियर हुआ है या नहीं हुआ है। तो दोस्तों जैसे ही आप अपना प्रोफाइल ओपन करेंगे तो यहाँ पर लोन रिकॉर्ड का ऑप्शन नज़र आता है, बस इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर 2000 वाला लोन आपको नज़र आएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सक्सेसफुली रीपेड। तो अब हमारा जो है लोन ऑफिशियली अकाउंट जो है बंद हो चुका है। अब हमें डरने की कोई बात नहीं है, अब हमें कोई भी कॉल नहीं आएगा, अब हमें कंपनी के द्वारा परेशान बिल्कुल भी नहीं किया जाएगा। तो इस तरीके से आप जो है अपना लोन अकाउंट यहाँ पर बंद कर सकते हैं। आप जो दोबारा अगर आप लोन पे क्लिक करेंगे तो आप देखिए चार हज़ार का हम लोन जो है इस एप्लीकेशन से अभी अप्लाई करके तुरंत ले सकते हैं। तो चौदह दिन के लिए हमें ये पैसा इस्तेमाल करने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप जो है PayRupik एप्लीकेशन में अपना लोन अकाउंट बंद करते हैं। अब इस एप्लीकेशन के बारे में मेरा पर्सनल ओपिनियन ओपिनियन के तौर पर मैं यही कहना चाहूँगा दोस्तों, PayRupik एप्लीकेशन इमरजेंसी के टाइम पे सबसे ज़्यादा बढ़िया एप्लीकेशन है। आपको ये लेवल अप वाला लोन प्रोवाइड करती है। सबसे पहले आपको लोन का ऑफर कम आएगा, उसके बाद आपको अगर आप रीपे कर देते हैं तो आपका लेवल जो है थोड़ा ऊपर करके आपको ज़्यादा लोन अमाउंट ऑफर किया जाएगा। अगर आप यहाँ पर लेते रहते हैं लोन तो आपका ये लोन लिमिट जो है काफ़ी ऊपर तक चला जाता है। तो मुझे उम्मीद है इस वीडियो को देखने के बाद आप लोन क्लोज़ करने का पूरा प्रोसेस अच्छे से समझ गए होंगे। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा है तो प्लीज़ एक बटन लाइक का प्रेस कर देना। अगर आप पहली बार हमें देख सुन रहे हैं, लोन से संबंधित जानकारियाँ आप लेना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि हम लोन से जुड़ी सही जानकारियाँ ही आप तक पहुँचाते हैं जो आपके काफ़ी काम की होती है। अगर आप लोन अप्लाई करना चाहते हैं तो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस एप्लीकेशन का लिंक आपको मिल जाएगा, तो आप वहां पर जाकर एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके लोन अप्लाई करके देख लीजिएगा। अप्लाई करने का भी प्रोसेस मैंने बताया हुआ है और बंद करने का आपको बता दिया है। तो मिलते हैं दोस्तों किसी नई वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें। Bye bye, take care.